प्रोग्राम नमस्कार साथियों, डॉक्टर उमंखना उम्योपेथी क्लिनिक के इस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है साथियों, आज हम बात करेंगे टेल बोन पेन की टेल बोन पेन वहाँ पेन है, जो आजकल बहुत लोगों को होता है लंबे जॉब आवर्स होते हैं, वेक्ति को कम्प्यूटर पर बैठके काम करना पड़ता है मल्टी नैशनल विजेशी कमपनिया हैं, यहाँ जब सुबह से रात काम लेती हैं तो कुछ पैसे लोगों को देती हैं, बाकी पैसा विजेश ले जाती है तो हमारे जो नौ जवान लोग हैं, उनके टेल बोन यानि जो स्पाइन का टर्मिनल पार्ट होता है, उस पे पेन होने लगता है इसी को कौकेडिनिया या टेल बोन पेन कहते हैं, हम आपको बताएंगे इसको ठीक करने की दस कारगरों में उपर ठीक दवाएं, क्योंकि यहाँ बहुत पेनफुल होता है और आपके नियमित कार में अवरोध पैदा करता है सबसे पहले साथियों जान लेते हैं, कौकेडिनिया या टेल बोन पेन होता क्या है तेल बोन पेन साथियों, जैसा कि नाम बता रहा है, जो सबसे यह आपकी स्पाइन होती है, इसका सबसे जो टर्मिनल पार्ट होता है नीचे की तरफ, उसमें जो सूजन आ जाती है, यह उसमें सूजन आ जाती है उसी इस्थिती को टेल बोन पेन कहते हैं, यहां तकलीब दे होता है, बात कर लेते हैं इसके सिंटम्स के विशह में, इसके सिंटम्स साथियों, सबसे बड़ी चीज पेनी है, टेल बोन पेन है, तो अगर आपके सैक्रम बोन, जो लास्ट बोन है, उसमें पेन हो रहा है, यही आपको तकलीफ देता है चलने में आपको तकलीफ पैदा होती है जादा तेर बैठने में तकलीफ पैदा होती है इंडियान टॉलेट में बैठने में तकलीफ पैदा होती है और आप लेटते हैं तो लगता है किसी चीज से कॉंटेक्ट में आता है तो लगता है बहुत हार ची कोई infection हो जाता है कभी injury हो जाती बूस्ट होती है कभी accident हो जाता है कभी over straining हो जाती है abuse हो जाता है इस तरह कि कई स्थितिया होती है जो आपके tailbone को repeatant करती है हम लोग आजकल इतना traffic jam होता है कि bike से कभी कभी चलते हैं तो बाइक पे लगातार लंबा सफर 3300-2500 km लोग सफर कर लेते हैं तो सीधे उनके spine के सबसे नीचे असर पड़ता है tailbone पे बूस्ट हो जाती है और pain हो जाता है हम आज आपको बताएंगे साथियों tailbone को खत्म करने की दस कारगर homeopathic दवाएं उससे पहले साथियों बता दे यहां दवाएं आपकी जानकारी के लिए हैं शरीर इतना complex structure होता है कि इसमें कोई complexion complication किसी तरह भी दिख सकता है तो आप कोई भी दवा लें तो कुसल्ची कि सकते हैं वस पूछ लें तभी दवा लें यहां आपके हित में हैं बताते हैं साथियों आपको tailbone pain खत्म करने की या logon exposum दवाएं एक साथियों कंडिशन आते हैं कि आपके tailbone में pain हो रहा है और आपके पैरों केभी भी हो क्रामोर हो रहा हो और तो इसको ठीक करने crazी हो 미ोपय हो बहुत कारगर जबा है और दवा का नाम है सीकेल कॉर्netum आप सीकेल कॉर्ट 30 पावर में दो दो बोन दिन में तीन बार दे दें आप देखेंगे कि आपके पैरों की एठन भी खत्म हो गई और आपका टेल बोन पेन भी खत्म हो गया एक स्थिती साथियों जो बनती है आपका पेन टिकर होने की कभी आप कहीं से गिर गएं हूं अगर कहीं से आप फॉल हूआ गिर गए और गिरने से आपको चोट लगी ओओ टेल बोन में और आपके पेन हो रहा हो तो इसको ठीकरने का पेन भी खतम हो गया उससे पैर में जो सुन पना रहा है वहाँ भी खतम हो गया और आपने traumas recovery कर गए एक इस्थिती आती यह साथियों कि आपके tailbone में पेन हो रहा है और आपके गर्दन तक भारी पन है अगर यह में लाव कि अपकी घर्दन में बनी है और आपके टेल बोन में पेंड हो रहा है तो इन दोनों सुद्धियों को ठीक करने की एक दभा है और दभा का नाम है पेरिस आप पेरिस क्वाड्रीफोलिया थर्टी पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले लें आप देखेंगे कि आपका यहां पेंबी खतम हो गया जो कि आपके टेल बोन में और जो नेक का भारीपन है वहां भी खत्म हो गया एक स्थिती सातियों आती है टेल बोन पेंट कि ट्रिगर की एक स्थिती आती ही कि जब आपका ओवर इंजर्शन हो रहा हो जैसा मैंने बताया थाइसों क्लोमीटर बाइक से चले जा रहे है उसके जब घर आए या 800 क्लोमीटर काड ड्राइब करके यहां लखनव से माता वैश्नुन देवी चले जा रहे है और दो रात बा आप रस्टॉक्स वनियम पावर की दो-दो बून दिद में तीन बार आप उसे स्थिती में ले सकते हैं जब आपके ओवर इंजर्शन से ज्यादा काम कर लेने से ज्यादा दबाव पढ़ने से से कॉकिक सेक्रम बोन पर आपके कॉकिडिनिया यानि टेल बोन पेंड देल बोन में दिन में धोड़ा अराम मिल गया तो आगर याघसे टिया एंगते करने के सफंदुर्णक आप लें आप देखेंगे कि जो दर्द आपके दिन भर नहीं होता वास सुभा भी नहीं होगा और आप अपने को बहतर मैसूस करेंगे एक इस्थिति आती सातियों कि आपके जो है ब्लंट इस्टुमेंट से छोट लग गई मतलब इसे कहते हैं डंडे से डंडे से कहीं लड़ाई वड़ाई हुई है रूटा ग्रेवियूलनस आप रूटा दोसों पावर में नोटाट वहन्टब आफ में तेन बाल ले लें आप देखेंगे कि आपको बूस्त पें हो रहा है सूजन वाला दर्द हो रहा है आपकी टेल बॉन में इस स्पाइन के टर्मिनल पार्ट में सब से नीचे वार्ठ हो गया और आप अपने को बेटर मैसूस करने लगे हैं 라고 입 siotiee ऑनिंहों कि इनल में पेिन हो रहा है ऊचलों हो रही है यह तो गर यहां इस्धिती हो कि आपको टेल बोन में पंबे運 के साहँ पार्ट प्रण हो राव यह साथ में जलन ओर यह दर्द के अब पलंग भी हो रही है तो इसको ठीक करने कि हमें आप करगरदवा कॉस्टिकम 3-2-2-2-3 दिन इन वार उस कंडिशन में ले सकते हैं.. जब आपके टेलबोर में पेन हो रहा हो और वहाँ पेन आपको रात में सोने पर बना रहे है.. कौस्टिकम के मरीज़ को रात में पिशाब पलंग पे होने की भी समस्या हो सकती है यहां मरीज़ दूसरों के लिए बड़ी सिंपती रखता है, बड़ी अच्छा सोचता है और रात में यहां अपने पैरों को हिलाता रहता है और जलन महसूस होती है उन सारी स्थितियों की दवा कॉस्टिकम है निमनाई है इसको 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन भार लेकर आप लाब ले सकते हैं फिर साथियों कि स्थिति आती है टेल बून में कि उसमें लगातार दर्द बना हुआ है ऐसा लग रहा है जैसे आप मुलाइम कुर्सी पे बैठें तो भी लग रहा है कि बड़े हाड चीज़ पे आप बैठें पत्थर पे बैठें तो अगर यहाँ सिति आपको हो तो इस सिति को ठीक करने है टेल बोन के पेन को खतम करने की बहुत अच्छी दवा है लिकैसिस आप लिकैसिस वन एम की तीन खुराग 55 मिट के फासले पर वीकली ले लें आप देखेंगे कि आपका टेल बोन का पेन खतम हो गया और जो हाट बेट पे आपके बैटने का हैसास है सौट बेट बेट बैटने के बावजूद वा खतम हो गया और आप अपनी तकलीफों से बाहर निकलाए फिर एक इस्टिती आती है साथियों कि आपके टेल बोन में पेन हो रहा है जब आप यूरीनेशन के लिए जा रहे हैं तो अराम मिल जाता है तो अगर यहाँ स्थिती हो कि आपके टेल बोन में पेन होता है, लेकिन जब आप पिशाब करने जाते हैं उसके बाद आपको आराम मिल जाता है, उस कंडिशन में टेल बोन को ठीक करने की बहुत कारगर दवा है काली बाई क्रोम, आप काली बाई क्रोम थर्टी दो दो बून दिन में तिन बाल ले लेए, आप देखेंगी कि जो पेन आपको योरीन पास करने के बाद अपने टेल बोन के पैन में अराम में मिलता है, वही अराम आपको योरीन पास करने से पहले भी देएगा, एक इस्टिती आती है साथियों कि आपको अपनी जो कॉकिक्स बोन है टर्मिनल पार्ट है आपका स्पाइन का उसमें इस्टिफनेस या तनाव महसूस होने लगा अगर यह इस्टिती हो कि आपको जो कॉकिक्स बेन है उसमें जो है एक अकलन महसूस होने लगी हो तो उसको ठीक करने के हुमियोपेटी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है पेट्रोलियम आप पेट्रोलियम मानियम के तीन खुराग पच-पच मिट के फासले पर वीकली ले सकते हैं आप देखेंगे कि यहाँ दवा लेने से अपका इहाँ पेट पूरी तरह खतम हो गया और आप स्वस्थ हो गया फिर साथी में कि सस्थित्य आती टेल्बोन पेट्रूलियम में पेट्र Massachusetts है और पैडियन में सुनपन है तो इसको ठीक करने की हुमियोपैती में बहुत कारगर दबा है और दबा का नाम है प्लैटिनम मिटैलिकम हैनी प्लैटिना अगर यहाँ सिम्टम है सातियों तो आप प्लैटिना थर्टी दो दो बून दिन में तीन बाल ले सकते हैं आप देखेंगे कि आपको तुरित लाब म में कि पेन आपके टेल बोन में हो रहा है टर्मिनल पार्ट में हो रहा है और उसकी तकलीफ आपके नेक तक हो रही है तो अगर यहाँ सिटी सातियों हो कि पेन तो आपके लूर लूर मोस्ट से स्पाइन से शुरू हो रहा है और आपके नेक तक आ रहा है और इक्जर्शन स हो गया आपका इक्जर्शन से होने वाली तकलीफें भी खतम हो गई और अगर आपके हेयर फॉल हो रहा है तो हेयर फॉल भी रुग गया क्योंकि फॉस्पुरस हेयर फॉल की भी बहुत अच्छी दवा है कि इक एस्थिती सातीयों हो सकती है किसी को कि उसके टेल बोन में पेहन हो रहा और पायर के तल्वों से पसीना बहुत आता हो तो अगर यहां इस प्राइन को भी खतम करने की और आपके पेन को भी खतम-कॉर्ण की बहुत हो आप सालीसिया वन एंकी तीन खुराग पच-पच मिनिट के फासले पर वीकली ले लें आप देखेंगे कि आपके हतेली तलबे से पसीना आना भी रुप गया और आपके टेल बोन का पेन भी खत्म हो गया फिर एक स्थिति आती है साथियों के पेन आपके टेल बोन से शुरू हो रहा है लेकिन पूरे स्पाइन में शिफ्ट कर रहा है अगर या इस देती हो आपके शिफ्टिंग टाइप केरेक्टर का पेन हो तो उसको ठीक करने के हुम्यों पहती है बहुत कारगर दबा है और दबा का नाम है मैक फॉस आप मैंगनेजियम फॉसफारिकम थर्टी पा इसे आराम मिल रहा हो दो सिंटम को ठीक करने और आपके टेल बोन पेन को खतम करने की दबाद मैक फॉस्फॉरिकम है कि एक साथियों कवाव निस सीञे आते है तेल बोन की यहां वहां जबाए जाए जाहां पर नमियों या बरसाथी शीजन हो रहा हो तो जकर बरसाथी सीजन में आपके टेल बोन का पेन बढ़ा है या आपके घर में नमियानि connection को शाफेन नाम दबादब रहती आप अपने को स्वस्थ मैसूस करने लगे एक इस्थिती सातियों कुछ महिलाओं में आ सकती है कि जब उनका मेंस्ट्रेशन का टाइम आता है उस समय टेल बॉन का पेन बढ़ जाता है तो अगर यहां इस्थिती हो कि आपके पीरेट का वक्त हो पीरेट आ ले लें आप देखेंगे कि आपका मेंस्ट्रेशन डिल्रेट ट्रबूल भी खत्म हो गया और जो टेल बोन पेन यानि जो रिड़ की हड़ी के अंतिम भाग में निचले अंतिम निचले भाग में पेन हो रहा है वहां भी खत्म हो गया यह साथियों कोई दबाएं थी कॉकिड प्रिणिया यानि टेल बोन पेन को खत्म करनेगी है हम एक बार फिर रिक्वेस्ट कर दे साथियों कोई भी दबा बिना कुशल चीच सकते लिखवाए वह प्रिस्काइब करें बिना ना लीजेगा क्योंकि हर सिम्टम हर दबा का भिन होता है और आप पे वह भिनता से अपल जिरो पर वाट्साइब कर सकते हैं आपको संतोष जर्ण जबाब देने का प्रयास किया जाएगा अगर सातियों आपको हमारा या प्रयास पसंद आया हो तो अपने इस वीडियो को लाइक करिएगा आपने चैनल को शेर करिएगा और बेल नोटिफिक्शन बटन को क्लिक कर तके हमारा सबसे नया वीडियो सबसे पहले पाते रहिएगा फिर से सातियों साथ देने के लिए हमेशा साथ बने रहने के लिए आपका बहुत-बहुत धरनेवाद प्रफुत देने के लिए रहने के लिए पाते रहने के लिए। झाल झाल